कोशन नमबर 6, find the length of side of a square whose area is 441 meter, कोशन में बूला गया है कि आपके पास एक square है, जिसका area है 441, और आपको इसकी length find करनी है, so हम length को expand लेते हैं, let the length be x meter, so area of square को formula क्या होता है, side into side, और हमारा area of square कितना दिया है, 441, और side को हमने क्या माना, x into x, so 441 equals to x square, आपको पता हैं, जब square यहाँ से हटेगा, तो वहाँ पर root आ जाएगा, root 441 equals to x, now अब हम 441 का square root निकाल लेते हैं, सबसे पहले हम bars put कर लेते हैं, so हमाई first digit क्या है 4, और 4 किसका square होता है, 2 का, so 2, 2 is a 4, now 4 में से 4 हो जाएंगे, तो बचेंगे 0, और यहाँ पर हमें क्या add करना है, 2, और 2 और 2 कितने हो जाएंगे, 4, आप second pair को नीचे ले आईए, that is 41, so मैं यहाँ पर क्या put करूं कि मेरा 41 आ जाए, so मैं को 1 ही put करना रहेगा, जब मैं 41 इंटू 1 करूंगी, तो मेरा 41 आ जाएगा, 41 में से 41 जाएंगे, तो बचेंगे 0, so 441 का square root क्या होगा, 21, तो जो मेरा x होगा, वो भी क्या जाएगा, 21 मेटर, hence, the length of square, is 21 मेटर, जाएगा, जाएगा क्या होगा, आ जाएगागा।